हेलो दोस्तों, मैं संदीप आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। मैं आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। तो डिस्क्रिप्शन में एक telegram group का लिंक दिया गया है, आप इस ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। आज के इस लेक्चर में हम लोग Kurmali mock test part 7 करने वाले हैं। आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपके टोटल कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए, पूरे ईमानदारी के साथ। तो चलिए लेक्चर शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, पामपाला किना रकम एक आंगा है? ऑप्शन ए गोटवाचिक, ऑप्शन बी ध्येयवाचिक, ऑप्शन सी जैनकीवाचिक या ऑप्शन डी कोनो नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गोटवाचिक, यानी कि पामपाला का मतलब होता है तितली, जो कि गोटवाचिक यानी कि जातिवाचक संज्ञा है। अभी हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भूख चुंदी किना रकम एक लिंग है? ऑप्शन ए नरालिंग, ऑप्शन बी मेदिलिंग, ऑप्शन सी दूजीलिंग या ऑप्शन डी लहरा लिंग। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मेदिलिंग। ध्यान देंगे, बुकचुंदी यानी कि जुगनू, जुगनू जो कि स्त्रीलिंग कुरमाली में माना गया है। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। लेखा कर उल्टा साड़ा, यानी कि आपको जो है लेखा का उल्टा शब्द बताना है। ऑप्शन ए जोखा, ऑप्शन बी नीलेखा, ऑप्शन सी कुलेखा या ऑप्शन डी अलेखा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अलेखा, यानी कि लिखित का उल्टा शब्द मौखिक। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेठा पाला पोथीटा किना है, यानी कि नेठा पाला जो पुस्तक है ये क्या है? ऑप्शन ए गीत संग्रह, ऑप्शन बी कहनी संग्रह, ऑप्शन सी झूमेर या ऑप्शन डी नाटक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गीत संग्रह, यानी कि नेठा पाला में जो है गीतों का संग्रह किया गया है। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेठा पाला पोथीकर संयुक्ता कने करल आहे, यानी कि नेठा पाला नामक पुस्तक का संयोजन किन्होंने किया? Option A Niranjan Mahato, option B doctor N K Singh, option C Basant Kumar Mehta या ऑप्शन डी अनंत महतो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए निरंजन महतो, यानी कि नेठा पाला नामक जो पुस्तक है इसका संयोजन जो है निरंजन महतो ने किया। इसे आप ध्यान में रखिएगा। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेठा पाला पोथीकर प्रकाशन कबे हेल रहे, यानी कि नेठा पाला नामक जो पुस्तक है इसका प्रकाशन कब हुआ? Option A 1921, option B 1935, option C 1970 या ऑप्शन डी 1975। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1921, यानी कि नेठा पाला नामक जो पुस्तक है इसका प्रकाशन 1921 ईस्वी में हुआ।
अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। लाल कमल दहे फूल माला उपजय शिष्ट गीत कने रचल आहे। Option A Budhu Mahato, option B Narayan Singh, option C Dinanath Singh या ऑप्शन डी गौरांगिया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नारायण सिंह, यानी कि लाल कमल दहे फूलमाला उपजय ये शिष्ट गीत जो है नारायण सिंह के द्वारा रचा गया है। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नारायण सिंह केकर भक्त हेकर, यानी कि नारायण सिंह किसके भक्त हैं? Option A Narayan, option B Shiv, option C Durga या ऑप्शन डी कृष्ण। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कृष्ण, यानी कि नारायण सिंह जो हैं वे कृष्ण के भक्त हैं। इसे आप ध्यान में रखिएगा। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भादर मासे सैया पोड़ली बेजार शिष्ट गीत माने कौन रीत कर बखान है? Option A Karam, option B बांधना, ऑप्शन सी कुर्मी या ऑप्शन डी कोनो नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कुर्मी, यानी कि भादर मासे सैया पोड़ली बेजार शिष्ट गीत में जो है कुर्मी रीत का बखान किया गया है। इसका आंसर जो है अगर आप भादर मासे सैया पोड़ली बेजार ये शिष्ट गीत आप पढ़े होंगे तो इसका आंसर आप इजी वे में दे पाते। तो अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भूख प्यास आशा केकर संगे गेल। Option A Madhav, option B Bandhav, option C सपने या ऑप्शन डी पिया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पिया, यानी कि भूख प्यास आशा पिया संगे गेल। ये क्वेश्चन जो है पिया पिया जा पिया वर्षा बीती गेल रे शिष्ट गीत से लिया गया है। तो दोस्तों अगर लेक्चर अच्छा लग रहा हो तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। खुदीराम महतो कबे कांग्रेस पार्टी माहने शामिल हेल, यानी कि खुदीराम महतो जी जो हैं कब कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए? Option A 1947, option B 1948, option C 1950 या ऑप्शन डी 1951। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1948, यानी कि खुदीराम महतो जी जो हैं 1948 ईस्वी में कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखा भावी गुनी गीत कने रचल आहे। Option A Dinanath Tanti, option B Budhu Mahato, option C Binand Singh या ऑप्शन डी सृष्टिधर महतो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दीनानाथ तांती, यानी कि देखा भाभी गुनी ये गीत जो है दीनानाथ तांती जी के द्वारा रचा गया है। इसे आप ध्यान में रखिएगा। तो अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पियासी पथिकर संयुक्ता कने करल आहे, यानी कि पियासी जो पुस्तक है इसका संयोजन किन्होंने किया? Option A Basant Kumar Mehta, option B doctor Man Singh Mahato, option C Lakhikant Mahato या ऑप्शन डी अनंत महतो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अनंत महतो।
यानी कि प्यासी नामक जो पुस्तक है इसका संयोजन जो है अनंत महतो जी ने किया। आप अपना स्कोर काउंट करते रहिए, लेक्चर के एंड में आप अपना स्कोर कमेंट कर सकते हैं। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्यासी पथीटा किना है, यानी कि जो प्यासी पुस्तक है ये क्या है? ऑप्शन ए कविता संग्रह, ऑप्शन बी झूमेर, ऑप्शन सी नाटक या ऑप्शन डी पत्रिका। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी झूमेर, यानी कि जो प्यासी नामक पुस्तक है इसमें झूमेर है। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्यासी पोथी कौन बछरे छापल रहे, यानी कि प्यासी नामक पुस्तक जो है ये कौन सा साल में छापा गया? Option A 1985, option B 1987, option C 1989 या ऑप्शन डी 1991। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1989, यानी कि जो प्यासी नामक पुस्तक है ये 1989 ईस्वी में छापा गया। इसे आप ध्यान में रखिएगा। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जागरण कविता कने रचल आहे, यानी कि जागरण कविता किन्होंने रचा है? Option A Srishtidhar Mahato, option B Basant Kumar Mehta, option C Anant Mahato या ऑप्शन डी केशव चंद्र महतो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सृष्टिधर महतो, यानी कि जागरण नामक कविता जो है सृष्टिधर महतो जी के द्वारा रचा गया है। इसे आप ध्यान में रखिएगा। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। डॉक्टर नंद किशोर सिंह कर जेनिक नाम किना रहे, यानी कि डॉक्टर नंद किशोर सिंह के पत्नी का नाम क्या था? Option A Bhanumati Singh, option B Bhanumati Devi, option C Pushpa Singh या ऑप्शन डी कोनो नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पुष्पा सिंह, यानी कि डॉक्टर नंद किशोर सिंह के पत्नी का नाम पुष्पा सिंह था। इसे आप ध्यान में रखिएगा। और उनके माताजी का नाम भानुमति सिंह था। इसे आप ध्यान में रखिएगा। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। डॉक्टर नंद किशोर सिंह का जन्म कब हेल रहे? Option A 1930, option B 1931, option C 1934 या ऑप्शन डी 1935। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1931, यानी कि डॉक्टर नंद किशोर सिंह जी का जन्म जो है 5 जुलाई 1931 ईस्वी को झारखंड राज्य के पश्चिम सिंहभूम जिला के श्याम रायडीह गांव में हुआ। इसे आप ध्यान में रखिएगा। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एकटा गाछे दुईटा चेरे किना है, यानी कि एकटा गाछे दुईटा चेरे ये क्या है? ऑप्शन ए कहनी, ऑप्शन बी नाटक, ऑप्शन सी कविता या ऑप्शन डी लोक कथा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कविता, यानी कि एकटा गाछे दुईटा चेरे ये जो है एक कविता है। इसे आप ध्यान में रखिएगा। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
गंती कविता कौन पथी ले लेल आहे? यानी कि गंती नामक जो कविता है ये कौन से पुस्तक से लिया गया है? ऑप्शन ए एहे डहरे, ऑप्शन बी सृष्टि धरे गीत, ऑप्शन सी फुरुम या ऑप्शन डी सपन आपन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सपन आपन, यानी कि गंती नामक कविता जो है ये सपन आपन पथी से लिया गया है। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सपन आपन पथी माने कथी कविता कर संग्रह आहे? यानी कि सपन आपन नामक पुस्तक में जो है कितने कविताओं का संग्रह किया गया है? ऑप्शन ए 25, ऑप्शन बी 31, ऑप्शन सी 61 या ऑप्शन डी 55। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 61, यानी कि सपन आपन नामक पुस्तक में जो है 61 कविताओं का संग्रह किया गया है। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ढेंकी साहब कहाँ रहित रहे? यानी कि ढेंकी साहब कहाँ रहता था? ऑप्शन ए बड़ गाछे, ऑप्शन बी आम गाछे, ऑप्शन सी नीम गाछे या ऑप्शन डी कुसुम गाछे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बड़ गाछे, यानी कि जो ढेंकी साहब था वो बड़ गाछ में रहता था। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दुई कुड़ी टाका काके चाहिए? ऑप्शन ए सौना, ऑप्शन बी मंगला, ऑप्शन सी फागु, ऑप्शन डी कोनो नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी फागु, यानी कि जो दो कुड़ी जो टाका था ये फागु को चाहिए था। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इलोवती रथटा किना रहे? ऑप्शन ए सोनाक, ऑप्शन बी रूपाक, ऑप्शन सी लोहाक या ऑप्शन डी काठेक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सोनाक, यानी कि जो इलोवती रथ था वो सोना का था। अभी जो है हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। साधन लोक कथा माने साधु कोतना बछर ले तप करिस रहे? ऑप्शन ए 10, ऑप्शन बी 12, ऑप्शन सी 15 या ऑप्शन डी 20। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 12, यानी कि साधन नामक जो लोक कथा है इसमें साधु जो है 12 वर्ष से जो है तप कर रहे थे। तो दोस्तों ये था Kurmali mock test part 7। तो आप कमेंट करके बताइए आपके टोटल 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए पूरे ईमानदारी के साथ। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। और अगर आपको कुरमाली टेस्ट सीरीज में एनरोल होना है तो डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। बहुत से स्टूडेंट्स ने जो है एनरोल कर लिया है। तो हम लोग जो है 17 अक्टूबर से जो है 15 कुरमाली फुल लेंथ जो टेस्ट सीरीज है वो स्टार्ट कर रहे हैं। तो अगर आप एनरोल होना चाहते हैं तो आप जल्दी से व्हाट्सअप करेंगे। तो दोस्तों आज का लेक्चर हम लोग यहीं पे एंड करेंगे। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखें और मन लगाकर पढ़ाई करें। आज का सेशन देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।